अब हम ये वाली स्टोरी आगे कंटिन्यू करेंगे। तो उसके बाद क्या होता है? When the two of them had filled their buckets and gone away, Gangi came out from the shadow of the tree and drew close to the well platform. तो जैसे ही वो दोनों औरतें, मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था कि वो बातें कर रही होती हैं वहाँ पे, और जैसे ही अब वो पानी भर रही होती हैं और वो बातें कर रही होती हैं, तो उसके बाद जैसे उन्होंने अपनी बकेट्स भर लिए तो वो वहाँ से चले जाते हैं और जो गंगी है वो जब तर उसके पीछे, पेड़ के पीछे छुपी थी, वहाँ से बाय पेड़ की जो छाँव है उसके पीछे छुपी थी। तो परछाई सॉरी परछाई जो है पेड़ की उसके पीछे छुपी हुई थी। तो वहाँ से वो निकलती है बाहर और वेल के पास आती है। The idlers had left, the Thakur had shut his door and gone inside the uh, to the courtyard to sleep. उसके बाद जो लोग वहाँ पे आए थे ठाकुर के पास, वो सारे जो बातें बातें कर रहे थे वो भी चले जाते हैं। ठाकुर अपना दरवाज़ा बंद करता है और सोने चला जाता है। और इस टाइम पे जो गंगी है वो सांस मतलब राहत की सांस लेती है। और इस टाइम पे उसको वो सारी साइड से देखती है, हर चारों तरफ़ से कोई भी नहीं होता है वहाँ पे। Even the prince who set out to steal nectar from the gods could not have moved more warily. तो Gangi tiptoes up on to the well platform never before had she felt such a sense of triumph. तो उसके बाद जो गंगी है वो चल के मतलब चलती है धीरे धीरे से चलती है और वहाँ से मतलब उसके पास वेल के पास कोशिश करती है आने की और जब वो उधर पहुँचती है तो उसको वो बहुत खुश हो जाती है। और मतलब उसको जो ये जीत वो अपने आप के लिए समझती है, इतनी खुशी उसको कभी भी नहीं इससे पहले हुई है। She looped the rope around the bucket उसके बाद वो उस बकेट को मतलब जो बकेट से वो है, रस्सी है, उससे उसको ऊपर को खींचने की कोशिश करती है। Like some soldier stealing into the enemy's fortress at night she peered cautiously on every side और जैसे कि कभी कोई सोल्जर होता है, वो अपनी जो उसका जो दुश्मन होता है, उसके जो उसका जो फोर्ट्रेस यहाँ पे फोर्ट्रेस हो गया यहाँ पे कि जो किंग्स होते थे ना किंग्स के जो घर हुआ करते थे वहाँ पे। तो वहाँ पे आई हो और सोल्जर की तरह और वो सारी साइड से इतना ख्याल रख रही थी कि कोई इसको देख ना ले, अगर देखेगा तो उसको मार डालेगा, ऐसा उसको लग रहा था। तो अगर उसको थोड़ा भी अगर किसी ने देखा होता तो उसको बिल्कुल भी माफ़ नहीं किया जाता और उसको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम करते। Finally with the prayer to the god she mustered her courage and cast the bucket into the well और उसके बाद वो अपने खुदा से, अपने भगवान से दुआ मांगती है, नाम लेती है और उनका और बकेट को ऊपर खींचने की कोशिश करती है। धीरे धीरे जो पानी बकेट है वो पानी में जा रही थी और उसमें पानी भर रहा था।
और जो आ, पानी भरने का जो पानी जो अब ऊपर वो पानी जो पानी जब भर रहा होता है उसमें कुएँ में से उसकी ज़रा भी वो आवाज़ नहीं होने दे रही थी। Gangi yanked it back with all her might to rim the to the of the well. No strong armed athlete could have dragged it up more swiftly. उसके बाद गंगी जो है वो जैसे ही पानी बकेट में आ जाता है कुएँ से, जब वो उसको रस्सी को डालती है उसमें तो वो धीरे धीरे से उसको ऊपर को खींचती है अपनी पूरी स्ट्रेंथ लगा के, हिम्मत लगा के, और मतलब ऐसे करती है जैसे कोई एथलीट होगा वो भी इतने अच्छे से उसको ऊपर से और इतनी तेज़ी से मतलब चढ़ा ना पाता। She had just stood stooped to catch it and set it on the well while uh, when suddenly the Thakur's door opened. और अभी वो उसको ऊपर चढ़ा के अपने पानी में डालने ही वाली थी कि इतनी देर में जो ठाकुर है उसका दरवाज़ा खुलता है। The jaws of tiger could not have terrified her more. और यहाँ पे बोल रहे अगर कोई वहाँ पे जो टाइगर भी आ जाता वो भी उसको मतलब टाइगर जब आता है कितना इंसान डर जाता है, अगर वो भी आ जाता उसको खाने के लिए आ जाता तब भी वो इतना नहीं डरी होती जितना वो इस टाइम पे डर गई थी। The rope escaped from her hand और इसी टाइम पे उसके हाथ से वो जो रस्सी है वो पानी में गिर जाती है। With a crash the bucket fell into the water the rope after it and for few seconds there were sounds of splashing. और उसके बाद जो बकेट है वो उसके हाथ से नीचे गिर जाती है पानी में और धीरे धीरे जो पानी उसमें गिर रहा होता है वो आवाज़ें कर रहा होता है और जिसकी वजह से वहाँ पे आवाज़ें लोग जो वहाँ पे उस दरवाजे से बाहर निकलता है उसको वो आवाज़ सुनाई देती है। Yelling who is there who is there और इतनी देर में वो आदमी वहाँ से चिल्लाता है कि वहाँ पे कौन है कौन है वहाँ पे। तो जो आदमी था वो ठाकुर था और वो ठाकुर जो है वो इसके पास आ रहा होता है, कुएँ के पास देखने आ रहा होता है कि वहाँ पे कौन है। और इस इतनी देर में जो गंगी है वो इतना तेज़ वहाँ से भागती है कि मतलब जितना वो मतलब बहुत तेज़ वो तेज़ी से भागने की कोशिश करती है और भागती है जब तक वो ठाकुर वहाँ पे देखने आता है और वहाँ से वो भाग जाती है। और जब वो घर पहुँचती है, Joku with the lota at his mouth was drinking that filthy stinking water. और जब वो घर पहुँचती है तो वो देखती है कि जो जोकू है वो वही पानी उसके मुँह में वो लोटा होता है और वो वही गंदा जो जहाँ जिस पानी से बहुत गंदी स्मेल आ रही थी वही पानी पी रहा होता है। जो स्टोरी है ये प्रेमचंद ने लिखी है और इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट किसने किया है, डेविड रूबनी, जो कि पेंगुइन बुक्स में आती है। उसके बाद है आपका progress, check your progress. Joku was thirsty, why did he not drink the water his wife had brought. तो जो जोकू है वो बहुत मतलब उसको प्यास लगी होती है, तो जो उसकी बीवी ने उसके लिए पानी लाया होता है वो क्यों नहीं पीता है। तो ये आपको खुद से अब आपको अगर आपने स्टोरी पढ़ी है तो आप अगर लिखने की कोशिश करोगे लिखो, वरना आप एंड पे जो हमारा चैप्टर जब ख़त्म हो जाता है वहाँ पे आप देखोगे आंसर्स दे दिए हुए हैं। What was the harsh truth Joku pointed out to his wife. तो जो वो मतलब कड़वी सच्चाई क्या थी जो जोकू अपनी वाइफ को बताता है।
Why was the Thakur not convicted in a certain case even though he was guilty? तो जो ठाकुर है उसको, जो उसने गलती की थी और उसने जो गुनाह किया था, जबकि उसने किया था, और फिर भी उसके बावजूद भी उसको सज़ा क्यों नहीं मिली? What trait of Thakur's character does not this bring out? और ऐसा क्या हुआ, मतलब उसने जो ऐसे उसकी करेक्टर में क्या ऐसी चीज़ थी जिसकी वजह से जो भी वो गुनाह करता था वो उसको मतलब उस वो उसको नहीं पकड़ा जाता था उसकी वजह से। Why did Gangi go to the Thakur's well all at night? तो जो गंगी है वो ठाकुर के कुएँ पे रात को क्यों जाती है? उसके बाद आपका आता है कि which of these word describe describe the so called high caste people. इनमें से कुछ वर्ड्स दिए हैं आपको, जैसे कि dishonest, corrupt, innocent, rotten, kind, high handed, cruel, generous, generous, powerful. तो ये कुछ वर्ड्स दिए गए हैं आपको, इनमें से आपको बताना है हाई कास्ट जो लोग होते हैं जिनके बारे में अभी हमने बोला पढ़ा, जो कि गंगी जिनको रेफ़र करती है कि वो लोग इस किस्म के लोग जिनको हम हाई कास्ट बोलते हैं, तो किन किन वो वर्ड से वो उनको डिस्क्राइब करती है। ऐसे नहीं आपको हाई कास्ट मतलब आप ये भी नहीं, मतलब अपने हिसाब से तो आपको आप अच्छा अगर आप बिलोंग करते हो किसी हाई कास्ट से या आपको भी लगेगा मतलब अच्छे अच्छे वर्ड से, बट आपको जो ये पैसेज है उसके हिसाब से बताना है कि वो कौन से मतलब ऐसे वर्ड्स है जिनको गंगी जिनसे हाई कास्ट पीपल को रेफ़र करती है। उसके बाद है why did the women consider themselves to be slaves, why do you think was the position of women at that point of time. तो जो औरतें हैं वो अपने आप को गुलाम क्यों बोलती हैं, और आपको क्या लगता है ये स्टोरी पढ़ के कि उस टाइम पे जो औरतें थी, जो दोस्त बातें कर रही होती है ना औरतें, तो उनसे आपको क्या लगता है उस टाइम पे औरतों की क्या मतलब पोजीशन होती थी घर पे। Gangi faces double discrimination, discuss. जो गंगी है उसके साथ डबल डिस्क्रिमिनेशन होता है, दो किस्म का डिस्क्रिमिनेशन होता है, कैसे होता है ये आपको बताना है। Why did she leave the bucket in the well? वो जो बकेट जिससे उसने पानी भरा था वो वापस बकेट को वहीं छोड़ के क्यों चले जाती है। Why did do you think happen to Joku after he drank the stinking water? तो आपको क्या लगता है जब जोकू ने वो गंदा पानी पी लिया होगा उससे उसको उस पर उसके असर पे क्या फ़र्क, उसके असर पे क्या मतलब सॉरी कि उसकी हेल्थ पे क्या असर पड़ेगा। Should everyone in society be treated as equal? क्या आपको लगता है हमारी सोसाइटी में हर एक को इक्वली ट्रीट किया जा, आ, किया जाना चाहिए? What do you do in your life to bring this about? तो अगर आपको लगता है कि आप कहीं पे किसी इंसान को अनईक्वल बोला जाता है या इनइक्वालिटी होती है उसके साथ, तो आप ऐसा क्या कर सकते हो कि अपनी लाइफ में ऐसे क्या चेंजेस ला सकते हो जिससे आप किसी दूसरे इंसान को इम्पैक्ट करोगे। मतलब आप अपनी लाइफ में ऐसा क्या करोगे जिससे ऐसी मतलब अगर आपको लगता है सब लोग इक्वल हैं तो आप ऐसा क्या करोगे जिससे मतलब सच में ऐसा हो कि सारे लोग इक्वल हो जाएं।
तो क्योंकि बहुत सारी हमारी सोसाइटी में इनइक्वालिटीज़ हैं तो अगर उनको देख के आप ऐसे क्या कर सकते हो जिससे आप इक्वल बना सकते हो इक्वालिटीज़ ला सकते हो। उसके बाद है आपका vocabulary some words different meanings कुछ वर्ड्स लेकिन उनके अलग अलग मीनिंग्स तो कैसे वोकेबलरी अलग अलग वर्ड्स को हम बोलते हैं, ठीक है? जितने भी वर्ड्स आप जैसे रोज़ अगर कोई भी सोशल मीडिया चेक करते हो, कुछ भी देखते हो, कोई भी आप वर्ड्स देखते हो ना नया, उसको आप वोकेबलरी बोलते हो। तो जब आपकी वोकेबलरी अच्छी होती है तो आप अच्छा इंग्लिश भी बोल पाते हो। तो यहाँ पे हम वही वोकेबलरी देखेंगे, जिसके लेकिन सेम वर्ड्स होंगे बट उनके अलग अलग मीनिंग्स होंगे। Have you noticed that verbs in English can be used in a variety of ways, often carrying different meanings? क्या कभी आपने ये चीज़ नोटिस की है या चीज़ देखी है कि इंग्लिश में बहुत सारे हमारे जो वर्ब्स हैं, वर्ब हो गया एक्शन, यानी एक्शन वाले वर्ड्स, ऐसे वर्ड्स जिनमें एक्शन हो रहा हो, जैसे प्लेइंग, ईटिंग, ऐसे वर्ड्स, ठीक है, उनको हम वर्ब्स बोलते हैं जिसमें आप कोई काम कर रहे होते हो, तो उनको हम अलग अलग में अलग अलग जगहों पे उनका अलग अलग मीनिंग होता है। जैसे कि let's see some of the ways in which the verb take can be used. चलो हम कुछ जो ये टेक हमारा एक वर्ड है, उसको ये जो कि एक वर्ब है, एक वर्ड है लेकिन एक वर्ब है, ठीक है, तो उसको हम अलग अलग वेज में यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि Gangi would like to take clean water for her husband. यहाँ पे टेक का मतलब क्या हो गया, यानी जो यहाँ पे आप सेंटेंस देखो, गंगी अपने हस्बैंड के लिए साफ़ पानी ले रही है, आ, लेना चाहती है, तो यहाँ पे लेना चाहती है, तो टेक का यहाँ पे मतलब है कि लेना यानी कैरी करना। जब आप कोई चीज़ इधर से उधर लेते हो उसको बोलते हैं कैरी करना। तो यहाँ पे कैरी के बदले हमने टेक यूज़ किया, यानी एक meaning. We will take a room in a hotel for night, यानी यहाँ पे बोल रहा है कि हम रात के लिए रूम एक होटल में लेंगे। तो यहाँ पे लेना यानी यहाँ पे लेने का क्या मतलब, जैसे आपको बोलते हो कि मैं वहाँ पे एक घर लूँगा किराए पे, तो यानी ले रहे हो किराए पे घर, यानी लेना, यहाँ पे आप रेंट के लिए यूज़ कर रहे हो टेक, ठीक है। उसके बाद है take a seat and watch the film, यानी आप यहाँ पे बोल रहे हो ये सीट पकड़ो और फिल्म देखो, पकड़ो, यहाँ पे टेक का मतलब है कि पकड़ो या बैठो, ठीक है, ऑक्यूपाई यानी इस पे बैठ जाओ, ऑक्यूपाई करना, उधर भी हम टेक यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद the accountant was accused of taking bribes, यानी जो अकाउंटेंट था उसको रिश्वत जो होती है वो रिश्वत खोरी लेने के चक्कर में उसको आ, मतलब उसको उसका केस लगा उस पर। यानी यहाँ पे टेकिंग किस लिए हमने यूज़ किया, पकड़ने को, ठीक है, मतलब आ, कोई चीज़ जब आपको कोई देता है, जब आप उसको पकड़ते हो तो उसको हम बोलते हैं एक्सेप्ट करना, तो उसके एक्सेप्ट करने के लिए भी हम यहाँ पे टेक का यूज़ कर सकते हैं। The new bus can take sixty passengers, यानी जो नई बसेस हैं वो लगभग अपने मतलब उनमें वो सिक्सटी बसेस को अंदर ले सकती है, यानी लेना यानी पकड़ना, होल्ड करना, यानी बस पे जब आप बैठते हो तो यहाँ पे भी टेक आप बोल सकते हो, उस होल्ड पकड़ने को भी आप यानी उस बस में अंदर जाके आप वो खड़े होते हो ना उस पर, तो सिक्सटी पैसेंजर्स को टेक कर सकती है, यानी यहाँ पे भी हम होल्ड के लिए भी टेक यूज़ कर सकते हैं। तो आपने देखा कि हम कैसे पांच अलग अलग मीन वेज में हम टेक को यूज़ कर सकते हैं। यानी कैरी के लिए भी, रेंट के लिए भी, ऑक्यूपाई के लिए लिए भी, एक्सेप्टिंग के लिए भी, होल्ड के लिए भी। Use suitable forms of verbs given below to fill in blanks you may need to change their form. उसके बाद आपको कुछ यहाँ पे वर्ब्स दिए गए हैं, तो यहाँ पे हमें देखना है कि कौन सा यहाँ पे लगेगा इसको। चलो जी, अभी हम देखते हैं। सबसे पहले पहला है कि go for a walk it will dash you an appetite. तो बोल रहा है कि तुम वॉक पे जाओ, इससे तुम्हें भूख लग जाएगी। तो हम क्या यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं? गिव, ठीक है, यानी वो तुम्हें अगर तुम वॉक पे जाओगे तो उससे तुम्हें भूख लग जाएगी, वो तुम्हें भूख दे देगा, यानी आप थक जाओगे और आपको फिर खाने खाने का मन होगा, ठीक है। तो यहाँ पे गिव लगेगा यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद बाद है आपका these measures are aimed at dash the gap between the rich and the poor, यानी ये कुछ जो चीज़ें रखी गई हैं ये इसलिए रखी गई हैं ताकि जो ये गैप जो एक रिच और पुअर के बीच में है वो हम उसको क्या कर सकें, यहाँ पे आपको लगेगा क्लोज, ठीक है, यहाँ पे यानी उसको हम ख़त्म कर सकें, बंद कर सकें, जो अमीर और गरीब के बीच में एक भेद मतलब एक गैप है उसको हम ख़त्म कर सकें या बंद कर सकें। यहाँ पे आएगा आपका क्लोजिंग, ठीक है। उसके बाद है please dash the door and lock it, यहाँ पे आपका लगेगा please close the door and lock it, यानी मेहरबानी करके दरवाज़ा बंद करो और इसको कुंडी कर दो। Dash your passport in a safe place, यहाँ पे आएगा आपका अपना जो पासपोर्ट है उसको अच्छी जगह, ठीक जगह पे रखो, यानी सेफ जगह पे रखो। तो यहाँ पे आएगा आपका keep your passport in a safe place. उसके बाद है the branch began to dash under his weight, तो जो ब्रांच है वो क्या होता है, यहाँ पे आएगा आपका the branch began to give under his weight, तो जो ब्रांच है वो मतलब उसका जो वेट है उससे वो नीचे गिरने लगती है, तो यहाँ पे आपको आएगा गिव अंडर। उसके बाद है आपका what time does the bank dash, तो किस टाइम पे बैंक्स जो हैं, यहाँ पे आएगा आपको, इन तीनों में से आप ढूंढो क्या लगेगा, क्लोज आएगा, सही लग रहा है यहाँ पे, तो किस टाइम पे जो बैंक्स है वो बंद हो जाएंगी। She dash the children amused for hours, तो यहाँ यहाँ पे आएगा वो जो बच्चों को है वो कुछ टाइम के लिए, कुछ घंटों के लिए बिज़ी रखती है, खुश रखती है, खिलवा खे, खेलती है उनके साथ, तो आएगा कीप अम्यूज्ड, ठीक है। You are sure to dash me your cold, तो यहाँ पे आएगा आपको तुम मुझे अपनी जो तुम्हें ज़ुकाम हुआ है, यहाँ पे कोल्ड का मतलब है ज़ुकाम, ठीक है, जब ज़ुकाम हो जाता है, फीवर हो जाता है ना कुछ कभी, तो उसको भी हम कोल्ड बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे है कि तुम मुझे पूरा अपना जो ज़ुकाम है मुझे दे दोगी, ठीक है, तो यहाँ पे आएगा आपका गिव। तो can you dash a secret, तो क्या तुम सीक्रेट क्या हो, हो सकता है, यहाँ पे क्या लगता है आपको, क्लोज, की, गिव या कीप, तो यहाँ पे आएगा कीप। क्या तुम ये सीक्रेट रख सकती हो या तुम क्या सीक्रेट छुपा के रख सकती हो।
उसके बाद है study the phrases and idiomatic expressions beginning with in use the appropriate phrases in banks blanks and complete the sentences तो यहाँ पे हमें कुछ फ्रेजेस आइडियोमेटिक जो एक्सप्रेशंस होते हैं, जो कि इन से स्टार्ट होते हैं, उनको हमें देखना है। बिहार इज़ रिच तो यहाँ पे आपको जो कि यहाँ पे कुछ वर्ड्स हैं आपको, इनको आपको जो ऊपर देखे हैं, इनके साथ देखना है कि कौन सा इसमें सही लगेगा इसके साथ, ठीक है? जो बिहार है वो किस, वो कि उस उधर क्या मिलता है हमें सबसे ज़्यादा? यहाँ पे आएगा आपको इन मिनरल्स। तो बिहार में हमें बहुत सारे मिनरल्स जैसे कि कॉपर हो गया, आयरन हो गया, इनको सबको हम मिनरल्स बोलते हैं, ठीक है? वो हम बिहार में बहुत मिलता है। द रोज़ेस आर, यहाँ पे आपका आएगा इन फुल ब्लूम, यानी वो पूरे खिल रहे हैं। The man dash is a poet, यहाँ पे आएगा आपका the man in the hat is a poet, यानी वो जो आदमी जिसको हैट लगा के वो एक पोइट है। My friend learn to drive, जो मेरी फ्रेंड है उसने ड्राइव करना सीख लिया कितने टाइम में? इन थ्री वीक्स, यानी थ्री वीक्स में उसने ड्राइव करना सीख लिया। I must put my affairs in order, यानी मेरे जो काम है वो मुझे ऑर्डर में करने चाहिए, ठीक है, एक ऑर्डर में रखने चाहिए। I bought this watch for rupees three thousand, यानी जो मैंने ये वॉच है ये थ्री थाउजेंड में ली और I paid, यहाँ पे लास्ट वाला क्या बच रहा है, इन कैश, यानी मैंने ऑनलाइन पेमेंट नहीं करी, मैंने सीधे पैसे दिए इसके लिए। अब हम देखेंगे ग्रामर में टू जब होता है ना, हमारे जो टू लगाते हैं, टू जो हमारा होता है टू द या टू जब भी हम किसी सेंटेंस में लगाते हैं तो जब हम टू के साथ आ, हमारा वर्ब कोई एक्शन वाला वर्ब लगाएँगे तो कैसे सेंटेंस बनता है, जैसे कि it was hard for Gangi to make several trips, यानी ट्रिप्स, ट्रिप्स क्या होता है, यानी ट्रिप हो गया चलना, कहीं जाना आना जाना, या कहीं हम जाते हैं तो उसको ट्रिप बोलते हैं। तो ये गंगी के लिए बहुत बार इधर उधर जाना बहुत मुश्किल होता था। Do you think people like that are going to let you draw water from their well, क्या तुम्हें लगता है ऐसे लोग तुम्हें अपनी यहाँ से पानी लेने देंगे? Gangi stooped to catch the bucket, जो गंगी है वो खड़ी होके बकेट को ऊपर पकड़ने की कोशिश करती है। तो उसके बाद the underline words are called infinitives, तो जो ये कुछ वर्ड्स हैं जैसे कि आपका हो गया टू मेक, जैसे कि हो गया आपका टू लेट, उसके बाद हो गया आपका टू कैच, तो इनको हम क्या बोलते हैं, इन्फिनेटिव्स, ठीक है, ऐसे वर्ड्स को हम इन्फिनेटिव्स बोलते हैं।
जैसे कि उसके बाद है आपका they usually follow verb such as refuse hope arrange learn and so on तो आप देखोगे बहुत बार ऐसे जो कुछ वर्ड्स होते हैं, जैसे टू हो गया हमारा, उसके साथ ज़्यादातर कैसे वर्ड्स आते हैं? To refuse to hope to arrange to learn ऐसे वर्ड्स आते हैं, ठीक है? इन सबको हम जिसके साथ टू लगता है ना, वो टू के साथ हम जैसे रिफ्यूज़ लगाएँगे, कोई भी एक्शन लगाएँगे तो कोई भी एक्शन वाला वर्ब लगाएँगे, कोई वर्ड लगाएँगे जिसमें एक्शन हो रहा होता है to take to learn to arrange तो इनको हम इन्फिनिटिव्स बोलते हैं, ये आपको याद रखना है। हो सकता है ये आपके एग्ज़ाम में आ जाए इसके ऊपर सवाल तो आपको बोलेंगे कि इसको अंडरलाइन करो, या आपको सेंटेंस आएगा, उसमें आपको किसी इन्फिनेटिव को डालना पड़ेगा ब्रैकेट में। उसके बाद है चेक योर प्रोग्रेस थ्री में आपको बोला गया है कि rewrite the sentences using the correct form of verb given in brackets. तो यहाँ पे कुछ सेंटेंसेस दिए, इनमें हमें सही जो वर्ब हमें लग रहा है वो लगाना है। सबसे पहले है did you remember lock the safe तो ये सही नहीं है तो हम इसको जब टू टू हमें लगाना है, ठीक है, आप याद रखो यहाँ पे आपको टू लगाना है। तो do you remember to lock the safe तो उसके बाद Gangi hoped to get a bucket of clean water. The boss refused to accept my resignation. Usha hopes to draw your portrait before the end of this month. तो इन सबको आपको टू टू लगाना है। तो जब to lock, to get, to accept, to draw हम लगाएँगे तो एक इन्फिनेटिव बन जाएगा। उसके बाद है my sister in is afraid of heights, she refused to go rock climbing, ठीक है। उसके बाद है आपका my American friend invited me to spend my summer holidays with her. उसके बाद the air hostess asked the passengers to fasten their seat belts. उसके बाद है the woman had come draw to draw water from the well. They arranged to meet after office hours. The Sherpa warned the mountaineers not to smoke while using oxygen mask. तो यहाँ पे आपको सिर्फ कुछ ज़्यादा नहीं करना है, आपको सब इन सबको याद रखना है। ये जो है अभी ये सीधे वर्ब हैं, तो जब आप इनको टू लगाओगे, टू वर्ब, तो टू और साथ में कोई वर्ब होगा, ये सारे lock, get, accept, draw, spend, go, ये सारे वर्ब हैं, ठीक है। तो जब आप इनको टू लगाओगे तो ये इन्फिनेटिव्स बन जाएँगे। बस आपको इतना ही इसमें सीखना है। और ये आपको पता रखना है, ध्यान में रखना है कि अगर जब तक आप इनको टू नहीं लगाओगे ये सेंटेंस करेक्ट नहीं है, तब तक ये गलत है ये सेंटेंसेस।
तो complete the paragraph using suitable infinitives from the box. तो यहाँ पे एक आपको उसके बाद एक पैराग्राफ दिया गया है तो आपको इसको पूरा करना है। Many animals can be taught problems specially when they are given rewards. यहाँ पे बोल रहा है बहुत सारे एनिमल्स हैं जिनको हम प्रॉब्लम्स को सुलझाना सिखा सकते हैं जब हम उनको जब वो कोई चीज़ करेंगे हम उनको उसका मतलब उस करने का फिर रिवॉर्ड देंगे, यानी जब हम कोई चीज़ करते हैं तो हमें बहुत अच्छे मार्क्स मिलते हैं तो हम खुश हो जाते हैं। उसी तरीके से उनको भी हम कुछ खाने को देंगे अच्छा सा, जिससे उनको खुशी होगी तो वो जल्दी सीखेंगे। Rats have been taught a lever to get food. तो जो जैसे रैट्स हैं उनको उसके बाद ये आपको बोल रहा है कि जैसे कि हमने जो रैट हैं वो कैसे खाना लेते हैं, जब अब हमें रैट्स को पकड़ना होता है तो कैसे हम पकड़ते हैं, जो वो पिंजरा होता है उसका, उसमें हम कुछ खाने की चीज़ लगाते हैं और वो उसमें उस खाने की चीज़ को आता है खाने के लिए और हम उसको पकड़, वो पकड़ा जाता है और फिर हम उसको बाहर घर से फेंक देते हैं। तो ये सिखाया है। पिजन्स जैसे उनको हमने जो वो देखा होगा आपने बहुत सारी वो पुरानी जो ये होती थी आ, ये पिक्चर्स होती थी, उसमें आपने देखा होगा कि उनको लेटर्स भेजा करते थे इधर से उधर, तो वो हमने सिखाया है उनको, मतलब सेम वो एक जगह से दूसरी जगह याद रख लेते हैं, लेटर्स लेते हैं। तो यहाँ पे ये कह रहा है। उसके बाद जैसे ऑक्टोपस है उनको ट्रेन किया गया है, उससे मतलब उनको अब पता चलता है स्क्वायर और रेक्टेंगल के बीच में फ़र्क क्या है। बहुत सारे एनिमल्स हैं उनको अलग अलग ट्रिक्स बताई गई, दिखाई जाती हैं, उनको दिख बताया जाता है। सर्कस जो होते हैं उनमें सिखाई जाती हैं जो कि फिर ऑडियंस को दिखाने के लिए यूज़ किया जाता है। In all cases we may say that an an animal is using intelligence. तो हम ये बता सकते हैं इन सारे केसेस को पढ़ के कि जो एनिमल है वो बहुत इंटेलिजेंट होता है, उसके अंदर भी इंटेलिजेंस होती है, वो भी अपने दिमाग का यूज़ कर सकता है। तो जब हम उसको ट्रेन करेंगे तो सबसे पहले यहाँ पे आपको रखना है, जो पहला है आपका उसको आएगा टू सॉल्व, दूसरे को आएगा टू प्रेस, तीसरे को आएगा टू पैक, तीसरे को आएगा टू फाइंड आउट और उसके बाद आएगा टू डू और लास्ट में आएगा टू अम्यूज़। ठीक है, टू अम्यूज़ का मतलब होता है उनको इंजॉय कराना। मतलब आप जाते हो किसी ज़ू में जाते हो या आप कहीं पे किसी ज़ू में तो नहीं होता है इतना, लेकिन सर्कस में आप जाओगे ज़्यादातर, अगर उधर देखोगे आप बहुत सारे एनिमल्स होते हैं, जैसे फिशेस वाले एरियाज़ में आप जाओगे वहाँ पे वो आ, आपके साथ फ़ोटोज़ उठाते हैं, अलग अलग चीज़ें एक्शंस करते हैं जिससे आपको आप खुश होते हो, तो उस तरीके की चीज़ है।